तो दोस्तों हमें जाना था आगरा से कैला देवी दर्शन के लिए, तो हम एक दिन पहले नाइट में हम पहुंच गए थे अपने दोस्त साहिल के पास धौलपुर। मैं बताना चाहूँगा आप सभी लोगों को 180 किलोमीटर है आगरा से श्री कैला देवी, और हम लोग निकल चुके थे मॉर्निंग में सुबह पाँच बजे। हमने नाइट में स्टे किया था अपने फ्रेंड साहिल के घर पे, और आप देख पा रहे होंगे सुबह पाँच बजे हम निकल चुके थे। तो भाई बहुत अंधेरा हो रहा था, फिर भी हम लोग हिम्मत करते हुए निकल चुके थे। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे थे तो सुबह हो रही थी भाई, बहुत ही अच्छे नज़ारे हमें देखने को मिल रहे थे। और धौलपुर से 127 किलोमीटर पड़ता है आपका श्री कैला देवी। तो भाई हमें जाना तो था ही, हम बाइक से ट्रैवल कर रहे थे तो बहुत ही अच्छा फील हो रहा था। सुबह मॉर्निंग में बहुत ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी और अभी दिन नहीं निकला था, तो काफ़ी अच्छा एंजॉय करते हुए हम आगे की ओर बढ़ रहे थे। तो आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छे नज़ारे देखने को मिल रहे थे। और रास्ते में भाई टोल भी पड़ता है, तो अगर आप बाय कार आ रहे हैं या बाय बस आ रहे हैं तो आपको ये रोड, इसी रोड से आप जा पाएंगे, क्योंकि यही सीधा रास्ता कैला देवी के लिए जाता है। तो काफ़ी जगह पे आपको इस तरीके से निशान भी दिख जाएंगे जो कि आपको बताते रहेंगे कितना किलोमीटर रह गया है। मैं बताना चाहूँगा आपको कि करौली से आपका पैंतीस, ये तीस या पैंतीस किलोमीटर पड़ता है। और रास्ते में आप जब बाय कार आ रहे हैं या बाइक से आ रहे हैं तो आपको काफ़ी सारे जानवर देखने को मिलेंगे, तो आप गाड़ी धीरे चला के लेके आएँ। तो हम एक दो जगह स्टॉप भी लेते हैं, क्योंकि काफ़ी लंबा सफ़र था, 127 किलोमीटर का था, तो हमने एक दो जगह स्टॉप भी लिया था। तो आप देख पाएंगे काफ़ी पहाड़ी इलाका है। अब जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे तो आपको काफ़ी सारे जो पहाड़ के रास्ते हैं वो देखने को मिलेंगे। और भाई सुबह हो गई थी, सूर्य देवता भी निकल आए थे और आप देख पाएंगे पीछे की तरफ कितनी बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ देखने को मिल रही थी। बहुत ही अच्छा फील हो रहा था। और सुबह सुबह तो यार बाइक पे राइडिंग करने का अलग ही मज़ा होता है। हम लोगों का अचानक ही प्लान बन गया था ट्रैवल करने का कि हमें श्री कैला देवी जी के दर्शन करने के लिए जाना है, तो हम निकल पड़े थे। अगर आप लोग भी आते हैं तो बाइक, बाइक या बाय कार जैसे भी आते हैं तो आप लोग सेफ्टी से आइएगा। रात का सफ़र इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि रास्ते में काफ़ी सारे गड्ढे भी हैं। तो आप लोग मॉर्निंग में ही ट्रैवल करें तो वही बेस्ट रहेगा। आपके टोल भी पड़ते हैं, दो, दो टोल पड़ते हैं, तो हम टोल पार करते हुए पहुंच जाते हैं करौली के अंदर। अगर आप करौली पहुंच जाते हैं, करौली सिटी है, आपको काफ़ी सारे वहाँ होटल्स और धर्मशालाएँ देखने को मिल जाएंगी और काफ़ी खाने पीने के होटल और ढाबे भी दिख जाएंगे। तो हम मॉर्निंग में पहुँचे थे तो काफ़ी सारी दुकानें ओपन थी। और आप अगर बाय बस आते हैं तो आपको सामने की तरफ ये, ये करौली का बस स्टैंड है, बस पहले इधर आके स्टॉप लेती हैं, जैसे धौलपुर से या आगरा से जो भी बसें करौली के लिए चलती है तो इधर आती हैं, सबसे पहले स्टॉप लेती हैं और यहाँ से सवारी लेके फिर कैला देवी के लिए जाती हैं। यहाँ से तीस किलोमीटर पड़ता है। तो हमने यहाँ सुना हुआ था ये इस बस स्टैंड के सामने ही एक चाय की दुकान है, बहुत फेमस चाय की दुकान है, तो हमने एक स्टॉप इधर भी ले लिया था। हम अपने ब्लॉग में दिखाएंगे आपको, ये आपको दुकान दिख रही होगी। तो आप अगर कभी आते हैं करौली तो आप बस स्टैंड के बिल्कुल सामने चाय की दुकान है, आप आके यहाँ पर चाय पी सकते हैं, बहुत ही टेस्टी चाय है। तो हम लोगों ने आ, आकाश और हमने स्टॉप ले लिया था इधर चाय के लिए।
तो दोस्तों बहुत ही लंबा सफ़र करके आ चुके हैं हम और एक स्टॉप लिया हमने करौली में चाय की स्टॉल पे, ये आप देख पाएंगे।
और सुनिए आ, मैं क्या बोल रहा था।
और सामने बस स्टैंड है।
तो दोस्तों हमारी चाय रेडी हो जाती है और हम चाय वाय पीते हैं यार, बहुत थके हुए थे क्योंकि आप अगर बाइक से आ रहे हैं धौलपुर से एक सौ सत्ताईस किलोमीटर है तो आपको लमसम आपका तीन से चार घंटे आपको लगते हैं बाइक से पहुंचने में। तो हम फिर चाय वाय पी के निकल पड़े थे आगे की ओर। तीस किलोमीटर रह गया था तो ज़्यादा कुछ डिस्टेंस रहा नहीं था। रास्ते में जगह जगह आपको भंडारे और यात्रा की गाड़ियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी जैसे जैसे आप कैला देवी भवन की तरफ पहुँचने लग जाएंगे। यार बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि हम बाय कार तो काफ़ी बार आए थे, बाई बाइक से हम पहली बार ट्रैवल कर रहे थे। तो जैसे ही आप पहुंचेंगे कैला देवी भवन के नियर बाय तो आपको काफ़ी सारी दुकानें देखने को मिल रही होंगी यार, बहुत सारी दुकानें हमें भी देखने को मिल रही थी और खाने पीने की व्यवस्था फुल थी और रास्ते में आपको धर्मशालाएँ भी दिखने स्टार्ट हो जाएंगी। तो हमें भी काफ़ी अच्छा लग रहा था जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे थे। और अब देख पाएंगे भीड़ भी काफ़ी दिख रही थी, हमें उम्मीद नहीं थी कि इतनी भीड़ हमें मिलेगी। हमने रिसेंटली अभी दो चार दिन पहले हमने ट्रैवल किया था और हमें ये अनुमान था कि ज़्यादा भीड़ नहीं मिलेगी, तो पर भीड़ थी। हम जैसे देख आपने देखा होगा ये एंट्री गेट था, एंट्री गेट से जैसे आप अंदर की तरफ चलेंगे तो काफ़ी सारी लेफ्ट और राइट पर आपको दुकानें दिख जाएंगी खिलौनों की, पूजा के सामान की। तो यहीं से ये एक थाना पड़ता है राइट हैंड पे ही, इसके बगल से एक रास्ता गया है धर्मशाला के लिए, पूना वालों की धर्मशाला के लिए रास्ता गया है। वहाँ से हमने एक धर्मशाला भी बुक कर रखी थी, हमारे जो जान पहचान के अंकल थे उनकी वो धर्मशाला थी। हम जब भी कैला देवी जाते हैं तो उनके पास हम ज़रूर जाके रुकते हैं। तो आप देख पा रहे हो कितनी सारी दुकानें हैं यहाँ पर, काफ़ी लोग थे। ये पूरा पंडाल बना हुआ था जो कि भवन की तरफ जाता है। तो हम अंदर एंट्री कर जाते हैं धर्मशाला के लिए, बिल्कुल राइट हैंड से ही कट गया है मार्केट के अंदर से। तो हम लोग जैसे ही आगे की ओर बढ़ते हैं तो हमें अंकल जी दिख जाते हैं, तो हम लोग अपनी बाइक को साइड में लगाते हैं। और मैं बता दूं आपको अगर सस्ती बजट में ट्रैवल करना है तो आप इस धर्मशाला में आ सकते हैं। हाँ, गाड़ी की पार्किंग आपको बाहर लगानी पड़ेगी, गाड़ी अंदर नहीं आ पाएगी। और बाइक वगैरह से आप आ रहे हैं, पैदल आ रहे हैं तो आप आ सकते हैं। तो मैं अभी आपको पूरी धर्मशाला का विजिट कराऊंगा कि धर्मशाला कैसी है। आप अगर छोटा मोटा प्रोग्राम करना चाहते हैं जागरण वगैरह का, तो आप ग्यारह सौ बारह सौ रुपये में भी धर्मशाला के जो जगह है उसको बुक कर सकते हो। यहाँ जो सामने की तरफ था उधर आप अपने हलवाई वगैरह लगा के प्रोग्राम भंडारे की व्यवस्था कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ नहीं होता, अपनी आईडी देनी होती है आपको, सौ पचास सौ रुपये में लॉकर मिल जाता है। और अगर आपको रूम चाहिए होता है, रूम की व्यवस्था रहती है, गद्दे वगैरह आपको अलग से लेने पड़ते हैं। पचास से दो सौ रुपये के बीच में आपको कमरा मिल जाता है यहाँ पे। तो अंकल हमारे जान पहचान के थे तो हमने अपनी आईडी जमा कराते हैं और मैं आपको उनकी रेट लिस्ट दिखा देता हूँ। ये वीडियो के अंदर इनकी सारी रेट लिस्ट है जो आपको दिख पा रही होगी। तो हम लोग भी अपना एक लॉकर लिया था क्योंकि हमें एक या दो घंटे रुकना था और माता के दर्शन करने के बाद हमें फिर कहीं और जगह भी जाना था। तो हम लोगों ने बस एक दो घंटे के लिए लॉकर लिया था। फिर अंकल जी काफ़ी अच्छे थे तो उन्होंने हमें गद्दे वगैरह भी दे दिए थे बैठने के लिए, रेस्ट करने के लिए। तो आप लोगों को मैं इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ, यहाँ से अगर आप पूजा का सामान भी ख़रीदना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगा। तो आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छा हमें फ़ील हो रहा था भाई। ये हमारे पीछे लॉक करता है, आपको ताला चाबी अपना लेके आना होता है, आप लॉक कर सकते हैं। पर अंकल ने हमें ताला चाबी दे दिया था लॉक करने के लिए।
तो काफ़ी अच्छा फील हो रहा था यार। हम लोग थोड़ा बैठते हैं, रेस्ट करते हैं, फिर यहाँ पर आप नहा धो के रेडी हो सकते हैं। आपको काफ़ी सारे बाथरूम वगैरह बने हुए हैं, आप लोग फ्रेश वगैरह भी हो सकते हैं आप रेडी होने के लिए। मैं इस धर्मशाला को ऊपर से विजिट कराता हूँ। अगर बड़ी फैमिली आए, काफ़ी सारे लोग हैं, अगर आना चाहते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कितने सारे कमरों की व्यवस्था है। तो काफ़ी बड़ी फैमिली अभी आके यहाँ स्टे कर सकती हैं। तो हम लोगों ने यहीं पर स्टे किया था और काफ़ी अच्छा हमें लग रहा था। तो यार आप आ सकते हैं यहाँ पर और सुनिए।
तो दोस्तों ये बहुत सस्ती धर्मशाला है जो कि मंदिर के बिल्कुल नियर बाई है। मैं वीडियो में आपको दिखा दूंगा लोकेशन कहाँ पर है ये, तो आप कभी आए तो यहाँ रुक सकते हैं। काफ़ी कम बजट में आपको यहाँ रूम मिल जाएंगे और नहाने की और सारी फैसिलिटी इधर मिल जाती है इस धर्मशाला के अंदर। तो काफ़ी जगह जगह मंदिर के पास में बनी हुई है ऐसी धर्मशाला है।
तो दोस्तों हम नहा धो के रेडी हो जाते हैं और फिर भाई निकलते हैं आगे के लिए। हमें दर्शन करने जाना था। देख रहे हो आप आकाश को कितना स्मार्ट लग रहा भाई। नहा धो के हम रेडी हो चुके थे और अपन ने चश्मा वश्मा भी लगा लिया था, पर मंदिर के अंदर हमें पता था कि मंदिर के अंदर कैमरा नहीं जा पाएगा। फिर भी हम लोगों ने कोशिश की है कि आपको जितनी वीडियो हो सकेगी हम दिखा पाएंगे। और आप ये देख पाएंगे एक गली है जो कि मार्केट के अंदर से ही रास्ता जाता है, तो हम लोग बाहर की ओर निकल पाते हैं। और जैसे जैसे आगे की ओर बढ़ते रहते हैं तो हम काफ़ी चीज़ों को देखते हुए चल रहे थे, क्योंकि यार हम पहली बार बाइक से आए थे और और काफ़ी चीज़ों का एक्सप्लोर करने वाले थे। तो आपको बीच-बीच में कुछ लड़के मिलेंगे जो आपका हाथ पकड़ के अपनी-अपनी दुकानों पर ले जाते हैं। तो भाई मैं बताना चाहूँगा आप सभी लोगों को, अगर आपको पूजा का कोई भी प्रसाद वगैरह ख़रीदना है तो यहाँ पर कुछ रजिस्टर्ड दुकानें हैं जो मंदिर ट्रस्ट की तरफ से हैं। आप इधर से ही प्रसाद वगैरह परचेज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये रजिस्टर्ड दुकान है। कुछ छः सात दुकानें हैं जो कि मंदिर गेट से बिल्कुल पास पड़ती हैं। आपको इधर से ही रजिस्टर्ड सामान जो भी पूजा का है वो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे इनके जो मंदिर ट्रस्ट है उन लोगों ने कुछ अपनी जो पूजा के पैकेट है वो चला रखे हैं। तो जैसे कि मैं अभी आपको वीडियो में दिखाऊंगा। तो हमने भी काफ़ी सारी जानकारी लेने के बाद भैया से आ, कुछ सामान पूजा का हमने परचेज़ किया जो कि मंदिर ट्रस्ट की तरफ से आप देख पाएंगे। इनकी दुकान नंबर 312 थी। ये थैलियाँ हैं जो कि मंदिर के ट्रस्ट की तरफ से बनाई जाती है। इनकी 50 या इक्यावन रुपये चार्ज रहता है। इसमें आपको पूजा की पूरी व्यवस्था, दीपक, दिए, धूप बत्ती वगैरह सब चीज़ आपको मिल जाती है। और सामने बिल्कुल मंदिर के अंदर जाने का रास्ता था। तो भैया से हम पैसे के लिए बोलते हैं, तो भैया बोलते हैं आप पूजा वगैरह करके आ जाइए, उसके बाद हमें आप जो भी आपको देना हो वो आप दे सकते हैं। तो उनका जो फिक्स चार्ज था पचास रुपये पूजा की जो जो पैकेट मिला था उसका था। तो हम अंदर की तरफ आगे की ओर बढ़ते हैं। आप देख पा रहे होंगे तो काफ़ी भीड़ हमें देखने को मिल रही थी। जैसे ही आप मंदिर के गेट से एंट्री करेंगे तो आपको काफ़ी सारी रेलिंगें देखने को मिल जाएगी। अगर हम डायरेक्ट रेलिंग के अंदर चले जाते तो हम सीधे सीधे हम रेलिंग से पहुंच जाते, पर हम लोग थोड़ा आगे की तरफ से एंट्री करेंगे। हम जैसे कि आप देख पा रहे होंगे सामने की तरफ यहाँ पे भी कैंटीन थी और फ्रेश होने की व्यवस्था थी और काफ़ी सारी पूजा स्थल थे। तो हम लोग देखते हैं काफ़ी लोग जा रहे थे मंदिर की तरफ, तो हम भी आगे की ओर बढ़ने लगते हैं।
जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हो काफ़ी लोग ढोल नगाड़े भी बज रहे थे। जैसे कि आप वीडियो में आप देख पाएंगे काफ़ी लोग डांस भी कर रहे थे। अपनी श्रद्धा से आप जो देना चाहें दस पंद्रह बीस रुपये वो आप दे सकते हैं। तो आप देखिए वीडियो के अंदर तो काफ़ी लोग ऐसे एंजॉय कर रहे थे। फिर हम रेलिंग में लग जाते हैं क्योंकि हमें ज़्यादा लेट नहीं करना था, हमें दर्शन करके और भी जगह जाना था विजिट करने के लिए। तो भाई बहुत ही अच्छी व्यवस्था है। आप कैला, श्री कैला देवी आते हैं दर्शन के लिए तो आपको काफ़ी लंबी लंबी लाइनों में नहीं लगना पड़ता है क्योंकि रेलिंग बनी हुई है जिससे कि सबको आराम से एक एक करके दर्शन हो सकेंगे। तो भाई बहुत अच्छा हमें लग रहा था और माता का दर्शन करने का अलग ही एक आनंद होता है। अगर आप अपने दोस्तों के साथ जाते हैं या फैमिली के साथ जाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। आप देख पा रहे होंगे मंदिर के हम रेलिंग्स के थ्रू हम मंदिर की तरफ आगे बढ़ते जा रहे थे और सामने जैसे ही हम पहुंचते हैं तो रेलिंग से सामने की तरफ माता का भवन हमें दिख जाता है जहाँ पे माता विराजमान है। भाई बहुत ही एक अच्छा जो क्षण होता है वो हमें देखने को मिल रहा था यार। बहुत हमें खुशी महसूस हो रही थी कि हाँ कि हमने इतना सफ़र किया, उसके बाद हमें आखिरकार माता के दर्शन हो जाएंगे। भाई लाइन भी कोई ज़्यादा नहीं थी, तो आपकी जो पूजा की थाली वाली होती है आप उसको रेडी कर लीजिए और ये लाइन होती है जिसमें आप पहुंच जाते हैं और आपको माता के दर्शन के लिए आपको ज़्यादा समय नहीं लगता है। आपको लाइन लंबी लग रही होगी पर बहुत जल्दी जल्दी दर्शन की व्यवस्था होती है। आप मंदिर के अंदर पाँच से दस सेकंड रुक सकते हैं। कुछ संगीत वगैरह भी वहाँ चल रहा था पूजा में, तो हम दर्शन कर लेते हैं। अंदर हमारा जो ट्राईपॉड था, हमारे कैमरे को अलाउ नहीं था, मंदिर के अंदर कैमरा अलाउ नहीं है। हम लोग दर्शन करके फिर वापस आ जाते हैं। जिस तरीके से आप मंदिर में देख पा रहे होंगे बाहर की तरफ हम निकल आते हैं। और, और एक दो मंदिर और हैं माता के भवन के अंदर ही, जिनको विजिट करना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे कि हम अपनी वीडियो में आपको दिखाएंगे सीधे, आप काफ़ी लोग फैमिलियों को देख पा रहे होंगे। और आपकी जो पूजा की थैली थी उसके अंदर कुछ दीपक वगैरह धूप बत्ती वगैरह थी। मंदिर के अंदर वो आप नहीं जला सकते, आपको बाहर की तरफ व्यवस्था की गई है दीपक वगैरह लगाने के लिए। और मंदिर के अंदर केवल प्रसाद चढ़ाया जाता है, तो आज जो आपकी थैली में प्रसाद था वो प्रसाद का भोग लग जाता है और बाकी आपको जो पूजा अर्चना करनी होती है वो भवन के बाहर की तरफ आपको ये व्यवस्था दिख जाएगी, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर आप अगरबत्ती धूप बत्ती जो भी आपने अपनी श्रद्धा अनुसार जो भी लिया हुआ आप वो इधर अर्पण कर सकते हैं। जैसे कि आपको दिख रहा होगा काफ़ी लोग भी इधर खड़े हुए थे। तो हम लोग थोड़ी देर माता का ध्यान करते हैं और पूजा अर्चना करने लगते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे बहुत से लोग अपनी श्रद्धा अनुसार चुन्नी वगैरह बांध के मन्नत भी मांगते हैं और दिए लगाते हैं। जैसे कि आप आकाश को देख पा रहे होंगे और, और भी लोगों को आप देख पा रहे होंगे। बहुत अच्छी व्यवस्था मंदिर के द्वारा की गई थी। अगर आप दर्शन करने आते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा अनुभव होगा। तो हम लोग पूजा अर्चना करने के बाद में हम आगे की ओर बढ़ते हैं, तो हम पहुंच जाते हैं बहोरा जी भगत जी के मंदिर में। आप देख पा रहे होंगे जो भी माता के दर्शन करने आता है वो बहोरा भगत जी के मंदिर ज़रूर जाता है दर्शन करने के लिए। तो हम इधर जाके दर्शन करते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर भी काफ़ी सारी भीड़ थी। तो यहाँ पर आप माथा टेक के पूजा करके अपना जो हाथ में कलावा वगैरह आप बनवा सकते हैं। काफ़ी सारे लोग कलावा बनवा रहे थे।
तो हम लोग भी कलावा बंधवाते हैं। यहाँ पर कुछ जो लोग पुराने जिनके हाथ में कलावे होते हैं वो अपने उतार के नया कलावा माता के नाम का धारण कर सकता है, जैसे कि हमने किया। और आप आकाश को वीडियो में देख पा रहे होंगे। भाई बहुत अच्छे दर्शन हो गए थे, हम लोग घूम लिए थे। फिर मंदिर से बाहर की ओर चलने लगते हैं। ये बाहर का रास्ता है जो कि आपको देखने को मिल रहा है। हमने अपने ब्लॉग में ज़्यादातर मंदिर को कवर किया है, तो हमारी वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर आप हमारी वीडियो देख रहे हैं, और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और हमारी वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और आपको मंदिर के राइट साइड में भी चिन्ना मिर्च वगैरह की व्यवस्था दिख जाएगी। यहाँ से माता का जो चिन्ना मिर्च प्रसाद वगैरह होता है वो लगातार चलता रहता है। और मंदिर में आप देख पा रहे होंगे, हम बिल्कुल मंदिर के गेट के बाहर ही थे। बिल्कुल बहुत अच्छी व्यवस्था है, बिल्कुल आपको टाइम नहीं लगेगा दर्शन करने में। मुश्किल से मुश्किल आप 10 से 15 मिनट में माता के पूरे दर्शन कर पाएंगे। तो यार ऐसी व्यवस्था मंदिरों में, हर मंदिरों में होनी चाहिए, क्योंकि डेली श्रद्धालुओं की भीड़ ना लगे, इसके लिए मंदिर में काफ़ी पुलिस कर्मचारी भी थे जो कि सहयोग करते रहते हैं। आपको मंदिर में पुलिस वाले भी आपको ऐसे कार्य करते हुए दिख जाएंगे मंदिर के अंदर, जो कि एक श्रद्धा का प्रतीक होता है। तो हमने ऐसा कई लोगों को देखा था, जैसे कि दिए वगैरह साइड में रखना और सारी चीज़ें मंदिर में पुलिस भी सहयोग करती रहती है। ये बाहर का गेट था, यहीं से हमने एंट्री की थी मंदिर के लिए। तो भाई हमारा ये ब्लॉग बहुत सक्सेस हो गया था, हमें बहुत खुशी हुई थी। हमने बाइक से ट्रैवल किया था भाई, फिर हमें घर के लिए भी निकलना था। तो हम लोग सबसे पहले हमें कुछ सामान भी ख़रीदना था। हम जो हमने पूजा की जो थाली ली थी, प्रसाद लिया था, तो हम उनका जो जो भी पैसा वैसा था दे के भैया को, और हम पहुंच जाते हैं दुकानों पर। आपको बहुत सारी सुंदर सुंदर दुकानें मिल जाएंगी, चूड़ियों की, खिलौनों की, मूर्तियों की, कंगन, और जो भी आपको चाहिए, माता की तस्वीर वगैरह, जो भी आपको कुछ ख़रीदना है तो आप इन दुकानों से ख़रीद सकते हैं। भाई काफ़ी सस्ते सस्ती आपको चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो बहुत ही अच्छा हमें लग रहा था। फिर हम लोग अपनी धर्मशाला के लिए पहुँच जाते हैं, क्योंकि हमें अपनी बाइक वहाँ से लेनी थी। हम लोगों ने ज़्यादा देर स्टॉप नहीं लिया था, हमने एक या डेढ़ दो घंटे हमने मंदिर के अंदर हम रुके थे। उसके बाद हम अपनी धर्मशाला पहुंच जाते हैं, अपनी बाइक हम लोग उठाते हैं, क्योंकि फिर हमें घर भी निकलना था और भी जगह हमें शूट करना था वीडियो को। तो हम लोग हम बहुत खुश थे यार, हमने ट्रैवल किया था बाइक से पहली बार कैला देवी का, तो हमें बहुत खुशी हो रही थी, बहुत अच्छा लग रहा था हम लोगों को। आप लोग भी आइएगा और घूम के जाइएगा, और बहुत ही अच्छा आपका बजट, आप मुश्किल से मुश्किल दो हज़ार रुपये में आप दर्शन करके जा सकते हैं। फिर हम लोग निकल जाते हैं वापस घर के लिए। तो आप देख पा रहे होंगे पीछे से रास्ता बाहर की ओर रोड पे गया है, जो कि बिल्कुल मेन रोड पर निकल जाता है, जिससे कि आप सीधे अपने घर की ओर निकल सकते हैं। तो हमें थकान नहीं थी, क्योंकि हम लोग नाइट स्टे करके धौलपुर आए थे, और धौलपुर से हमने सीधे कैला देवी के लिए आए थे हम 127 किलोमीटर। तो हमारी थकान नहीं थी, हम नहा धो के रेडी थे, तो हमें हम बिल्कुल फ्रेश थे। तो हम लोग आधे रास्ते आकाश गाड़ी चलाएगा, आधे रास्ते हम लोग चलाएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो।